Hello everyone, welcome to True IAS and PCS. हम लोग Ibn Battuta के आस्पेक्ट को देख रहे थे ट्रैवलर्स वाले अपने चैप्टर में, from medieval indian history theme 2 class 12 NCERT। हम लोग बात करते हैं अब एक टॉपिक जो इसके बारे में बचा हुआ है, a unique system of communication, कि Ibn Battuta क्या बताता है कि हिंदुस्तान के अंदर, अ, जो कम्युनिकेशन का जो माध्यम था ना, वो कैसे यूनिक था। तो इसने क्या ऑब्जर्व करा, इसने क्या चीज़ ऐसी देखी उस ज़माने में, तो उसके, उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। एक बारी फोर्टीन सेंचुरी में इसने क्या ऑब्जर्व करा, बाकी सारे एस्पेक्ट हमने इसके ख़त्म कर लिए हैं, इसको देखते हैं। कहता है Ibn Battuta बताता है अपनी बुक के अंदर, इसकी बुक क्या थी जल्दी बताओ, उसका नाम बताओ, जल्दी बोलो, क्या नाम था Ibn Battuta की किताब का नाम, भूल गए? ठीक है, तो यूनिक सिस्टम ऑफ कम्युनिकेशन, उसमें Rihla, अ, Rihla बुक में बताता है कि जो स्टेट है ना, जो भी सल्तनत है, कहता है मूल रूप से एविडेंट तौर पर देखने को मिलता है कि स्टेट जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है वो पूरे के पूरे स्पेशल मेजर्स लेते थे मर्चेंट्स को इंकरेज करने के लिए। मर्चेंट्स को इंकरेज करा जाता था। मर्चेंट्स क्या करते हैं, क्या रोल होता है मर्चेंट्स का किसी भी, अ, सल्तनत में या कहीं पर भी किसी भी टाइम पर एरा में, मर्चेंट्स का बेसिक क्या काम होता है? इधर से उधर सामान को लेकर जाना कह सकते हैं हम, बेसिकली ट्रेड में ही काइंड ऑफ योगदान देते हैं अपना, और प्रॉफिटेबल होते हैं काफ़ी ज़्यादा। ये हम लोग अक्सर बात करते हैं ना शाइनी, एंशिएंट और medieval history में मर्चेंट्स ने भी जितने भी मोनास्ट्रीज टेम्पल्स वगैरह बनते थे, ये उसमें भी काफ़ी ज़्यादा योगदान देते थे अपना, है ना, पैसे, पैसे की टर्म्स में। अमीर पार्टी होती है मतलब ये सारे के सारे जितने ट्रेड रूट्स थे उनमें ना कुछ कुछ रुकने की जगहें जिनको इंस बोलते हैं, गेस्ट हाउसेस बोलते हैं, वो बने हुए थे। यानी कि आप देखो वो ये बता रहा है कि फोर्टीन सेंचुरी इंडिया के अंदर अगर कोई भी ट्रैवलर यहाँ पर आएगा ना, तो वो बंजारों की तरह इधर उधर नहीं फिरेगा। I am not talking about that Banjara जो कि medieval medieval indian history की टर्म है, नॉर्मल बंजारा जो कि इधर इधर से उधर घूमता रहता है। तो वो कहता है कि भटकेंगे नहीं, वो रुकने के लिए प्रॉपर गेस्ट हाउसेस बने हुए थे हर एक जगह पर। जैसे, अ, वैष्णो देवी की जो चढ़ाई होती है ठाकुराइन, वहां पर बुजुर्गों के लिए किसी के भी लिए जगह जगह पर टेंट हाउस और शिविर वगैरह बनाए होते हैं ना। ऐसे ही जो बरसात के दिनों में जो, अ, जो कावड़ होते हैं, जो कि शिव जी का ज-, शिव जी को अर्पित करने के लिए जो गंगा जल लेकर आते हैं उनके लिए भी अलग अलग जगह पर जो प्रशासन होता है वो टेंट हाउसेस बनाता है ना, है अर्पित, होता है ना ऐसा? तो ऐसे ही कहता है कि हम लोग कोई पिलग्रिमेज टूर पर तो नहीं थे, Ibn Battuta बताता है, लेकिन ट्रैवलर्स को, मर्चेंट्स के लिए, कोई किसी भी लोगों के लिए जो कि ट्रेड रूट्स पर कोई भी अगर वहां से गुजरा तो बेसिकली वो सामान एक जगह से उठाकर दूसरी जगह देने के लिए जा रहा होगा। और आपको पता है ना, Ibn Battuta खुद भी बताता था और बाकी ट्रैवलर्स भी हमें बताते हैं, अंबर, medieval india के टाइम पर सिचुएशन इतनी ज़्यादा खराब होती थी कि ये अक्सर अकेले ट्रैवल करने से डरते थे, तो ये कैरावान्स में ट्रैवल करते थे। पढ़ा था ना हमने वो वाला एस्पेक्ट। तो जगह जगह पर बताता था कि ऐसा नहीं था कि हमें कई बार मिट्टी पर सोना पड़े या किसी भी जगह पर रुकना पड़े, अलग अलग डिस्टेंसेस पर थोड़े थोड़े रुकावटों के बाद गेस्ट हाउसेज वगैरह या रुकने की जगह बनी हुई थी, रेस्ट हाउसेज वगैरह बने हुए थे, ठीक है। अब Ibn Battuta यहाँ पर ना काफ़ी ज़्यादा चौंकता है, खुश होता है देखकर कि किस कितना एफिशिएंट पोस्टल सिस्टम था हिंदुस्तान में चौदहवीं शताब्दी के अंदर, जो कि अलाउ करता था मर्चेंट्स को to not only send information and remit credit across long distance but short notice पे ही जो गुड्स थे वो फटाफट से डिस्पैच हो जाते थे। इसको आप ऐसा समझ जाओ, ये जो शॉर्ट नोटिस पे कह रहे हैं ना कि गुड्स डिस्पैच हो जाते थे, अर्पित, हम लोग अमेजन पे कोई भी ऑर्डर लगाते हैं अगर, तो वो कहता है ना नॉट येट डिस्पैच्ड, और थोड़े ही घंटों के बाद, मिनट के बाद मैसेज आ जाता है आपका आइटम डिस्पैच हो रहा है और इतने इतने दिन में आपके पास पहुंच जाएगा, और हम उसको पूरा ट्रैक भी कर सकते हैं, है ना। तो कुछ ऐसा सिस्टम ना जो कि कागज की फॉर्म में, पोस्टल सिस्टम की फॉर्म में होता था, जैसे मतलब मान लो <coughs> सॉरी, आपके पास एक कागज आया अंबर, उस पर लिखा हुआ है कि हमें इतनी इतनी तारीख से पहले ना इतने इतने गुड़ चाहिए। तो अर्पित, कहने का मतलब ये कि सामने वाला भी ना रियलिस्टिक डिमांड रखता था कि इतनी तारीख, मतलब अब ऐसा नहीं कि अगली अगली डेट डाल देगा, अगले दिन की डेट डाल देगा वो, कि अगर उसको पता है कि देखो यहाँ के लोग ना बहुत जल्दी हमें सामान पहुंचा देते हैं, तो वो पांच दिन सात दिन जैसा भी सामान है और सामने वाली पार्टी को लगता है कि हाँ इतने दिन के अंदर तो पहुंच ही जाना चाहिए, तो वो बोलता है हमें इस इस गुड की नीड है। यहां से गुड्स वो फटाफट से डिस्पैच होकर ना शाम तक कैरावान्स निकल जाती थी वहां तक गुड सप्लाई करने के लिए, ठीक है। Postal system was so efficient that it took almost 50 days to reach Sindh, Delhi, uh, to reach Delhi from Sindh. Sindh से दिल्ली तक आने के लिए 50 दिन का समय लगता था, ठीक है। और जो खबर थी, जो खबर थी स्पाइस की, स्पाइस कौन होते हैं? गुप्तचर, ठीक है, कि सुल्तान के पास जो खबर पहुंचती थी कि सामने वाली पार्टी ने उधर के आ, कोई भी गवर्नर हो या कुछ भी हो, उसने ये ये सामान मंगवाया है, वो पोस्टल सिस्टम की खबर सुल्तान के पास पांच दिन तक पहुंच जाती थी। यानी कि सामान जो है फटाफट से डिस्पैच हो जाएगा, और डिस्पैच कितना करना है, क्या करना है, सबसे पहले ये मालिक के पास खबर जाती थी। और मालिक कहां बैठा हुआ है? मालिक कहां बैठा हुआ है? सुल्तान कहां बैठते थे उस टाइम पर?
दिल्ली। और दिल्ली से फिर इसकी परमिशन तो लेनी पड़ेगी ना, इसकी परमिशन तो लेनी पड़ेगी ना कितना सामान भेजना है कि नहीं भेजना। जैसे ही परमिशन दे देता था तो लगभग एक आपको आंकड़ा बताया जा रहा है, वैसे क्या हम ऐसा बोल सकते हैं महीने डेढ़ महीने के अंदर सामान पहुंच जाता था, मैक्सिमम टू मंथ्स के अंदर, पचास दिन को उसको देखते हुए, क्योंकि अर्पित ये तो सिर्फ दिल्ली और सिंध का बीच में डिस्टेंस बता रहा है। कहीं पर भी अगर हम बोले कि लैंड रूट के जरिए अगर कहीं भी जाना हो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में तो महीने से डेढ़ महीने मैक्सिमम दो महीने के बीच में पहुंच जाता होगा। और ये भी कह सकते हैं चलो दिन छोड़ो, हमें नहीं पता कि कितने दिन, क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज या बहुत दूर दूर तक भी तो सामान डिस्पैच होता था, चाइना वगैरह, मंगोलिया, उज्बेकिस्तान, है ना, मिडल ईस्ट, इन सारी जगह पर अगर सामान जा रहा है तो हम कैसे ऐसा कह सकते हैं कि दुनिया के और कोनों में Ibn Battuta ने जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी थी उसके कंपैरिजन में दिल्ली से अगर कोई सामान कहीं जा रहा है, दिल्ली सल्तनत से अगर कहीं सामान कहीं जा रहा है तो वो जल्दी पहुंच जाएगा। कह सकते कह सकते हैं ऐसा? तभी तो इतना इंप्रेस्ड है किसने लिखा है यहाँ के पोस्टल सिस्टम के बारे में। ओके, अब Ibn Battuta कैसे डिस्क्राइब करता है पोस्टल सिस्टम को, इसको जरा देखो। कहता है भारत के अंदर ना पोस्टल सिस्टम दो तरीके के होते थे, एक हॉर्स पोस्ट। हॉर्स पोस्ट का मतलब क्या, सिंपल क्या कहोगे इसको, किससे जा रहा है कोई भी, मतलब जो ऑर्डर है या कोई भी एक चिट्ठी है जो जा रही है, सामान का ऑर्डर घोड़े से। इसके लिए एक टर्म याद रखना अंबर, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, उलुक। क्या हम ये कह सकते हैं कि ये जो उलुक टर्म है ये हॉर्स पोस्ट के लिए यूज होती थी? फटाफट हाँ या ना में मुझे जवाब देते जाओ। क्या हम ये कह सकते हैं दिल्ली सल्तनत के टाइम पर ये वाली टर्म यूज होती थी हॉर्स पोस्ट के लिए? क्या हम तुगलक डायनेस्टी को इसमें इंक्लूड कर सकते हैं? और क्या हम मोहम्मद बिन तुगलक को बोल सकते हैं इसमें? ये सारी चीजें कनेक्टेड है, उसी के एरा में था ना शाइनी, दिल्ली सल्तनत के एरा में था ना। तो ये उलुक टर्म आपको हर जगह कनेक्ट करनी है जो कि मैंने अभी आपको बताई सारी चीजें। This system was run by royal horses जो कि हर चार मील की दूरी पर खड़े होते थे। जो फुट पोस्ट होती थी, foot post has three stations per mile, और उसको बोला जाता था दवा या दावा। जो घोड़ों से जो पोस्टल सिस्टम हो रहा है उसको क्या बोलोगे, उलुक। और जो कदमों की मदद से जो चिट्ठी इधर से उधर जा रही है, कोई भी सामान का ऑर्डर जा रहा है, तो वो क्या बोलोगे, दावा।
अब जनरली उस टाइम पर अगर आप सिटीज को हटा दो, 90% हिंदुस्तान कैसा था, अर्बन के रूरल, सिटीज थी कि विलेजेस थे, है ना, रूरल। और बहुत सारा सामान क्या हम कह सकते हैं 95% सामान इसमें कहां बनता होगा, शहरों में बनता होगा या फिर गांव से सबसे पहले शहर मंगाना है, दिल्ली जगह, दिल्ली जैसी जगह पे मंगाना है और फिर दिल्ली से दूसरी कंट्री जाएगा, यही होता होगा ना। क्योंकि सबसे पहले अभी हमने ऊपर क्या देखा ठकुराइन, किसकी परमिशन लेनी पड़ेगी दिल्ली में, बिना उसकी परमिशन के सामान कंट्री के बाहर नहीं चल सकता, सुल्तान। तो गांव से सबसे पहले वो सामान मंगवाएगा ना। हो सकता है ना कि सामने वाली कंट्री के बंदों को, उधर के सुल्तानों को अनाज चाहिए हो, अनाज क्या दिल्ली में उगता था या सिटीज में उगता था? नहीं ना। तो at every third of a mile there, there is a well populated village, ठीक है। फिर आपको वो बता रहा है कि यहां पर, uh, outside which are three pavilions in which sit man with girded lions ready to start. आपको वो प्रॉस्पेरिटी बता रहा है एक प्रकार से Ibn Battuta है आपके, ठीक है। Each of them carries a rod 2 cubit in length with copper bells at the top. यानी कि फटाफट से जैसी कोरियर सर्विस स्टार्ट होगी ना, सारे लोग चौकन्ना हो जाएंगे। आप जैसे ही ऑर्डर प्लेस करते हो तो अमेजन और फ्लिपकार्ट की टीम एकदम से एक्टिवेट हो जाती है ना, तभी तो आपके पास मैसेज आता है कि आपका जो कोरियर है, जो भी आपका जो गुड है वो इधर तक पहुंच गया है, इस, इस डिस्टेंस तक पहुंच गया है। कभी कभार कुछ सामान ऑर्डर करते हो तो ठकुराइन आपने देखा होगा ना, वो बताता है अभी महाराष्ट्र के इस, इस जगह पर है, या अभी बेंगलुरु में है, बेलगांव में है, अब यहाँ तक आ रहा है, ऐसा आ रहा है। होता है कि नहीं होता ऐसा? ठीक है। तो when the courier starts from the city, he holds the letter in one hand and rod with its bell on the other. घंटी बजाते बजाते वो आता था, जितना हो सके उतनी तेज के लिए दौड़ता था। अब मुझे एक बात बताओ, अगर ये खुद अपने कदमों पे दौड़ रहा है तो मैं इसको क्या नाम दूंगा? उल्लू बोलूंगा कि दावा, दावा बोलूंगा? दावा। जब दूसरे पवेलियन के जो लोग थे वो बेल इसकी सुनते थे, वो रेडी हो जाते थे। कहने का मतलब क्या है, जैसे रिले रेस होती है ना, अंबर जानते हो कि रिले रेस हम लोग बैटन पकड़ाते हैं एक दूसरे टीम मेंबर को, तो फटाफट से एक पोस्ट से दूसरे पोस्ट ये बंदा जो है ये भागता हुआ आएगा। दूसरी पोस्ट पे एक बंदा बैठा हुआ है, इन सबके पास एक रॉड है जिसपे एक ना ऐसे करके आप ये मान लो कि घंटी ऐसे करके लटकी हुई है, ये बंदा हाथ में लेकर इसको भागेगा और उसके पास ये सामान है, इसने गुड ये जो है ये इस-, इ-, इधर वाले बंदे को दिया, फिर ये यहां पर गया, हो सकता है फिर ये यहां से दिल्ली जाए और दिल्ली के बाद ये कंट्री से बाहर जाए, ठीक है। As soon as the courier reaches them, one of them takes the letter from his hand and runs at the top speed, shaking the rod all the while while he reaches the next दावा। और ये दावा क्या है सारे के सारे, ये जो पोस्टल ऑफिस है ये, लेकिन यहां पर बंदा क्या कर रहा है, घोड़े के, घोड़े के माध्यम से जा रहा है या अपने कदमों के माध्यम से जा रहा है?
फुट पे, ठीक है। At the, and the same process continues till the letter reaches its destination. तो हो गई ना रिले रेस एक तरीके से, बैटन एक दूसरे को सब लोग पकड़ाते जा रहे हो ना, यहाँ पर बैटन क्या है, गुड है। ये जो फुट पोस्ट है, क्या कहूँगा मैं इसको फुट पोस्ट को, अगर ये टर्म यूज ना करना हो मुझे, दावा, ये हॉर्स पोस्ट से ज्यादा तेज होती थी। And often it is use to transport fruits of Khorasan, जो कि काफी ज्यादा डिजायर्ड, डिजायरेबल फ्रूट्स माने जाते थे जगह, इस जगह के। अब आप ये मुझे जरा एक्सप्लेन करना शाइनी या कोई भी, कि ये कह रहा है कि फुट पोस्ट ज्यादा तेज होती थी हॉर्स पोस्ट से, इसका क्या मतलब हुआ? क्योंकि घोड़, घोड़ों को आप लगातार नहीं भगा सकते ठकुराइन, है ना, रुकवाना भी पड़ेगा। फिर जब बहुत ऊपर की चढ़ाई होगी या पहाड़ों से, पहाड़ी इलाके से नीचे सामान लाना है, घोड़े जरूरी नहीं है कि हर जगह हर एक चीज वो वहाँ से चले जाएँगे। घोड़ों को चलाने का, दौड़ाने का एक डेफिनेट रूट होता है अर्पित, है ना। जबकि जो बंदा है पहाड़ों से उतरते उतरते, शॉर्टकट से होते होते, जंगल से होते होते फटाफट से उतर सकता है ना, लेकिन घोड़ों को आप हर जगह से नहीं उतार सकते ना, है ना। और चढ़ाई भी ऐसा नहीं है कि आप घोड़े को लगातार कराते जाओगे, वो हाफ जाएगा, और अगर उसको टाइम पे आपको रेस्ट करवाना पड़ेगा, चारा खिलवाना पड़ेगा, पानी पिलवाना पड़ेगा, इन सब में टाइम नहीं जाएगा, बताना जरा। जै कॉस्ट भी ज्यादा होगी बिल्कुल। अब जैसे एक बात बताओ, जैसे, अ, अर्पित मुझे एक बात बताना, अगर हमें, अ, यू आगरा की गलियों में घूमना है तो बेस्ट सोर्स हमारे लिए क्या है कि हम बाइक, बाइक पे जाएँ कि गाड़ियों पे जाएँ? फॉर्च्यूनर उठा लें या स्प्लेंडर उठा लें, बताओ। आगरा की गलियों में घूमना है तो स्प्लेंडर, क्यों? क्योंकि पॉपुलेटेड है वो बहुत ज्यादा, हर जगह से निकल नहीं पाएगी। और मान लो कि अगर हम रश में हैं, अगर ठकुराइन हम रश में हैं और हमें फटाफट भरी बाजार में से कोरियर सप्लाई करना है, तो हम क्या ठकुराइन करें कि हम लोग वहाँ पर पैदल जाएँ या स्प्लेंडर उठाएँ? पैदल जाएँ, क्योंकि फटाफट से निकल जाएँगे। अब वहाँ हॉर्न दबाते रहोगे, फ्रस्ट्रेट होते रहोगे, लोगों को भैया साइड हो जाओ, साइड हो जाओ, जल्दी हट जाओ, जल्दी हट जाओ, ये चीज हो रही थी यहाँ पर। तो दावा और उलुक दो सिस्टम होते थे, घोड़े वाला कौन सा उलुक, और दावा कौन सा फुट। ते Ibn Battuta के अकॉर्डिंग तेज सिस्टम कौन सा है? दावा, ये चीज है। ओके, अब यहाँ पर हम एक दूसरे ट्रैवलर की बात करते हैं, ठीक है, अब्दुल रजाक। पूरा नाम क्या था इसका? अब्दुल रजाक समरकंदी, याद आया? ये इसने भी एक ट्रैवलॉग लिखा था, हर एक ट्रैवलर लिखता था फोर्टीन फोर्टीज में। इसके ट्रैवलॉग में हमें इसके खुद के इमोशंस और इसके खुद के नजरिए देखने को मिलते हैं, परसेप्शन और इमोशंस।
ये ना बेसिकली केरला तक गया था। अब अगर ये कोझिकोडे में कैलिकट पोर्ट की बात लिख रहा है और केरला यहाँ पर साफ तरीके से दे रखा है तो गया होगा ना, तभी तो लिखा होगा ना। अब आ, आप एक बात बताओ, हमेशा से केरला की धरती मेडिवल टाइम से ही काफी ज्यादा प्रॉस्परस मानी जाती है, उसके किसी भी चीज की तारीफ हो वहां पर चाहे ना हो, लेकिन उसके पोर्ट की और पोर्ट सिस्टम की काफी ज्यादा तारीफ होती है ना, उसके बंदरगाह की, उसके हार्बर की होती है ना। लेकिन इसने इतनी तारीफ नहीं करी। कहता है इतना ज्यादा पॉपुलेटेड था, इतना ज्यादा, which was populated by people the likes of whom I had never imagined. और कहता है बिल्कुल स्ट्रेंज नेशन मुझे लगा। ये पूरे हिंदुस्तान को नहीं बोल रहे, सिर्फ किसको बोल रहे हैं स्ट्रेंज नेशन? किसको बोल रहे हैं? कैलीकट के पोर्ट को या केरला को बोल रहा है। तो आपको ये क्वेश्चन आ सकता है, सब लोग ध्यान से सुनना मेरी बात, ये क्वेश्चन आ सकता है कि विच ट्रैवलर डिस्क्राइब्ड केरला या कैलीकट या कोझिकोडे, कुछ भी आ सकता है, एग्जामिनर की मर्जी, कुछ भी टर्म दे दे। पोर्ट ऑफ कैलीकट को किसने कि स्ट्रेंज नेशन बोला, या फिर शाइनी ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि अब्दुल रजाक समरकंदी ने कौन सी जगह को स्ट्रेंज नेशन बोला, तो उसका आंसर क्या होगा? जो भी हमें ऑप्शन दे रखा हो, कैलीकट या कोझिकोड या केरला, ठीक है। Later in his visit to India, बाद में आता है, he arrived in Mangalore. Where is Mangalore? आज के टाइम में कहां है? कर्नाटका। वेस्टर्न घाट्स को क्रॉस करता है। हियर ही सॉ टेंपल जिसने उसका दिल जीत लिया। उस मंदिर के आसपास और उस मंदिर में इसने एक घर देखा जिसके बाहर एक बड़ी सी मूर्ति बनी हुई थी, और कहता है मैंने इस तरीके का पूरी दुनिया में कभी कोई ऐसी आ, एक स्ट्रक्चर नहीं देखा। अब वो घर नहीं था, बेसिकली टेम्पल था, समझ गए ना आप लोग। जैसे आ, अभी साउथ इंडिया में गया है, है ना, साउथ इंडिया के टेम्पल्स आप जानते हो ना शायद द्रविड़ा स्टाइल के होते हैं, और ये तो अभी से नहीं है, तो medieval india में टाइम टाइम पर आया है, एंशिएंट टाइम से ही ऐसे होते हैं ना। और साउथ इंडिया में बड़ी नकाशी होती है यार, फिर ऐसे ऐसे करके एक फुट स्टेप वाले टेम्पल होते हैं ना ऐसे करके, और इनके हर एक जो पिलर होता है उस पर कुछ ना कुछ मूर्ति या एक पोस्चर है ना बने रहते हैं ना सारे के सारे। तो बस वो कह रहा है कि ये सब छोड़ दो कि इतना यार्ड था, उसकी हाइट थी, ब्रॉन्ज से कवर्ड था, चार पोर्टिकोस थे, एंट्रेंस पोर्टिको था, मतलब कुल मिलाकर दरवाजा गेटवे को कह रहा है बेसिकली ये। हाँ, ह्यूमन बीइंग जितने साइज के पूरे पूरे स्टैचू थे, क्योंकि वो आपको पता है ना वो नकाशियाँ मेल और फीमेल की बनी रहती है सदर्न टेम्पल्स पर, गोल्ड से काफ़ी ज़्यादा नकाशी थी, ठीक है, ये आपके काम करनी। तो वो बेसिकली तारीफ कर रहा है क्राफ्ट्स और आर्टिजनशिप की। बस जो स्ट्रेंज नेशन वाली बात है वो याद रखना, it is associated with Abdul Razzaq Samarqandi, ठीक है। नीचे वाला चीज़ कोई इंपॉर्टेंट इतना है नहीं। हाँ, गया कहाँ का था ये बात याद रखना कि कैलीकट के पोर्ट को बोलते हैं स्ट्रेंज नेशन, और दूसरी बार अपने दूसरे विजिट में मैंगलोर तक भी आया था कर्नाटका में, ठीक है, और मंदिर गया था।
अब तो बर्नियर के बारे में उसको हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much for discussion.